Friends, मैं डॉक्टर रेणुका आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं विटामिन डी और उससे होने वाली डेफिशिएंसी से। हमारे शरीर के लिए विटामिन डी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और कोविड के इस महामारी में ये और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। मैं तो डेली लेती हूँ विटामिन डी का डोज सनलाइट से। आप लेते हैं क्या? डेटा के अनुसार कोविड महामारी के इन दो सालों में यह देखा गया है कि जिन लोगों में विटामिन डी की डेफिशिएंसी थी उन लोगों को रिकवर करने में टाइम लगा, उनकी कंडीशन क्रिटिकल हो गई। लेकिन जिन लोगों में विटामिन डी भरपूर मात्रा में था उनकी रिकवरी जल्दी हो गई। और जब अभी कोविड की तीसरी लहर आ रही है तो हमारा अलर्ट हो जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि विटामिन डी हमारे लिए कितना ज़रूरी है और क्यों ज़रूरी है और इसकी कमी से क्या सिम्टम आते हैं शरीर में और यह हमारे शरीर में कम क्यों हो जाता है और किसी कोविड के केस में विटामिन डी हमारे शरीर के लिए क्या काम करता है, वो क्यों ज़रूरी है और इन सब के लिए होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। जब हमारी स्किन सूरज की किरणों के संपर्क में आती है तो उसकी अल्ट्रावायलेट रेज से विटामिन डी बनता है। वैसे तो हमारे शरीर में vitamin D mainly sunlight से ही बनता है, लेकिन कुछ खाने के आइटम से भी हमारे शरीर में विटामिन डी बन सकता है। हमारे शरीर में लिवर और किडनी मिलकर विटामिन डी के इस फॉर्म को एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देती है और वो हमारे शरीर के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाता है, जो आगे यूटिलाइज होता है। दोस्तों, विटामिन डी के हमारे शरीर में बहुत सारे फायदे हैं और सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि विटामिन डी हमारे शरीर में कैल्शियम और मैग्नीशियम के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। उससे हमारी हड्डियां और हमारी मसल्स मजबूत बनती हैं। और दूसरा कारण ये है कि ये हमारे इम्यूनिटी के लेवल को स्ट्रॉन्ग कर देता है कि शरीर के हार्मोन को ये बैलेंस करके डिप्रेशन और दूसरी मेंटल बीमारी से हमको दूर रखता है। और लास्ट और जो बहुत मेन कारण ये है कि ये हमको हार्ट की बीमारी, पार्किंसन और डायबिटीज़ वगैरह से भी दूर रखता है। तो मानव शरीर में इस विटामिन डी की कितनी ज़रूरत होती है ये उसके जेंडर पे, उसके एज पे, इन सब कारणों पे डिपेंड करता है। और यदि वो फीमेल है तो वो ब्रेस्ट फीडिंग तो नहीं है, प्रेग्नेंट तो नहीं है, इन पर भी डिपेंड करता है। फिर भी डेली डोज हमारा लगभग एक एडल्ट मेल या फीमेल का दस से बीस माइक्रोग्राम होना चाहिए। और आगे आप चाहें तो डिटेल में इस चार्ट से भी समझ सकते हैं। फ्रेंड्स, शरीर में विटामिन डी के कम होने के कई कारण हो सकते हैं। पहला है लाइफस्टाइल। कई लोग दिन भर घर में ही रहते हैं, बिल्कुल बाहर नहीं निकलते, धूप नहीं लेते, उनको ये हो सकता है। दूसरा कारण हो सकता है कि वो डाइट में विटामिन डी नहीं लेते हों, या तीसरा ये हो सकता है कि बॉडी में ऐसी कोई बीमारी हो गई हो कि विटामिन डी हमारी बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है। या चौथा एक ये कारण भी हो सकता है कि लीवर और किडनी विटामिन डी को एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट ही नहीं कर पा रही हो, तो हमारी बॉडी एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाएगी, तो बॉडी में विटामिन डी की डेफिशिएंसी की डेफिशिएंसी से हमारे शरीर में बहुत सारे साइन एंड सिम्टम देखे जाते हैं। उसमें नंबर वन पे है ऑस्टियोपोरोसिस, उसमें हमारी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। नंबर टू पे है ऑस्टियोआर्थराइटिस, उसमें हमारे जोड़ों में सूजन आ जाती है।
और एक चीज़ और होती है कि दांतों की रूट में भी सूजन दिख सकती है, मसल्स में क्रैम्प्स आ सकते हैं, हार्ट डिजीज हो सकती है, मूड स्विंग हो सकता है, डिप्रेशन आ सकता है, टाइप टू डायबिटीज़ हो सकता है, या हम बोल सकते हैं कि शरीर बहुत जल्दी थक सकता है, और भी हाँ बॉडी की इम्यूनिटी जो होती है इसमें बहुत वीक हो जाती है। इस तरह के कई सिम्टम्स विटामिन डी की डेफिशिएंसी से हमारे शरीर में देखे जाते हैं। अब हम बात करेंगे role of vitamin D in covid patients. Research में देखा गया है कि कोविड के इम्पैक्ट को कम करने के लिए विटामिन डी एक असरदार तरीका हो सकता है, क्योंकि जिन कोविड पेशेंट्स में विटामिन डी की डेफिशिएंसी थी वो उसमें एक बहुत ही डेडली कॉम्बिनेशन बन गया था। डेटा के अनुसार यदि आठ आठ सात कोविड पेशेंट्स हैं तो उसमें दस परसेंट लोगों को विटामिन डी की डेफिशिएंसी थी। विटामिन डी हमारे शरीर में दो तरह से काम करता है। एक तो वो वायरस को हमारे शरीर में फैलने नहीं देता, उसकी ग्रोथ नहीं होने देता, जिससे कि इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ नहीं पाता है। दूसरा, ये हमारे शरीर की नेचुरल इम्यूनिटी को बढ़ाता है और हमारे शरीर में कोविड के वायरस को एंटर नहीं होने देता। और यदि फिर भी किसी कारणों से यदि एंटर हो भी जाते हैं तो सिम्टम बहुत ही माइल्ड फॉर्म में आते हैं। इसलिए दोस्तों, इस कोविड महामारी के टाइम पे हमको यदि उससे लड़ना है और जीतना है तो हमें हमें हमारे शरीर में विटामिन डी की कमी नहीं होने देना चाहिए। हम बात करेंगे इसके होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की। इस कड़ी में सबसे पहला नंबर है Calcarea carb six X. Calcarea carb six X की एक बहुत खासियत है कि ये दो चीज़ों पे बहुत अच्छा असर डालती है। पहली है हड्डियाँ, दूसरी है मसल। यदि आपकी हड्डियों में दर्द है, सूजन रहती है, गर्दन की हड्डियों में जकड़न रहती है, बिटवीन the shoulders pen होता है, कमर में दर्द होता है, घुटनों में जोड़ में दर्द होता है, पैरों में दर्द होता है, तो ये दवाई जो है बहुत ही कारगर दवाई है, क्योंकि यह इसका जो मेन एक्शन है वो हमारी हड्डियों के जो सरफेस है जहाँ वो जुड़ती है उसमें रिपेयरिंग का काम करता है, इसलिए ये बहुत ही असरदार दवाई है। और इसका जो दूसरा काम है वो मसल्स पे होता है। जब हमारी मसल्स में पेन होता है, काफ मसल्स में फड़कन फील होती है जिसको हम बांटे भी बोल सकते हैं या क्रैम्प्स बोल सकते हैं, तो ये मेडिसिन बहुत कारगर है। जब कोई पुरानी चोट ठंड के दिनों में उभर के सामने आती है और मसल फटने वाली फीलिंग आती है तो ये दवाई बहुत अच्छा का काम करती है। ये मेडिसिन का नाम है Calcarea phos सिक्स एक्स। जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है, कैलकेरिया मतलब कैल्शियम और फॉस मतलब या फास्फोरिकम मतलब फॉस्फोरस। मीन्स ये हमारी बॉडी में इन दोनों कंटेंट को बढ़ा देती है और रिपेयरिंग का काम करती है। यदि जोड़ों में दर्द है, सूजन है, पेशेंट को सीढ़ी चढ़ने में तकलीफ हो रही है, मसल्स में क्रैम्प आ रहे हैं, मौसम बदलने पे जोड़ों की तकलीफ यदि बढ़ गई है, बहुत ही चुभता हुआ सा यदि दर्द हो रहा है, तो ये मेडिसिन बहुत कारगर है। एक चीज़ और है, यदि कोई फ्रैक्चर बोन है और वो जल्दी से हील नहीं हो रही है तो Calcarea phos बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों फ्रेंड्स, इस कड़ी में लास्ट है vitamin D plus. Bakson company का आता है ये, और यह एक इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करता है। ये एक हेल्थ सप्लीमेंट है जिसमें विटामिन ए होता है और डी होता है और ये हमारी बोन और मसल्स की ओवरऑल ग्रोथ में बहुत हेल्पफुल है। तो यदि आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो please like, share and subscribe my video, my channel.